नमस्ते दोस्तों, मैं हूं सागर और मैं स्वागत करता हूं आपको मेरे इस यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है आत्मनिर्भर भारत। दोस्तों, बत्तख पालन की इस सीरीज़ में हम बात कर रहे हैं MARKETING के बारे में और पिछले दो वीडियो में मैंने आपको बताया कि जो हम प्रोडक्शन कर रहे हैं वो क्या कर रहे हैं और इससे पहले वाला वीडियो में मैंने बताया कि आपको एक अंडे को कितना में आप बेच सकते हैं। तो हमने कितना में बेचा था दोस्तों, मैंने दिखाया था आपको 10 से लेके लास्ट 15 तक हार्डली यही बेच सकते हैं। लेकिन दोस्तों मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि एक अंडे को हम कैसे 50 रुपए से लेके 80 रुपए तक बेच सकते हैं। तो दोस्तों चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। Duck farming, duck farming बहुत आदमी करना चाह रहे हैं और बहुत जन ये कर रहे हैं। तो दोस्तों बहुत जन का सवाल रहता है कि duck farming में बेनिफिट है या नुकसान है। तो दोस्तों मैं बताना चाहता हूं आपको इस वीडियो के माध्यम से कि duck farming या कोई भी फार्मिंग क्यों ना हो, फार्मिंग सेक्टर में हमेशा किसानों को नुकसान ही होता है। और इस वीडियो में मैं आपको duck farming नहीं सिखाऊंगा, मैं आपको सिखाऊंगा डक बिजनेस। अब हमको फार्मिंग छोड़ देना है। फार्मिंग, फार्मर, फार्मर, फार्मर का मतलब ही होता है मरना। फा, फार्मर मतलब किसान हमेशा मरता है, हर एक जगह मर रहा। अभी दिल्ली के ठंडा में मर रहा है, कभी खेत में मरता है, कभी उसका बॉर्डर पे मरता है। लेकिन अब हमको फार्मिंग नहीं करना है, अब हमको करना है बिजनेस। तो दोस्तों कैसे करें हम डक बिजनेस, तो इस वीडियो में जानते हैं। दोस्तों जैसा कि मैंने देखा, बहुत सारा कोशिश किया, तो मैंने अपने अंडे को कितना में बेचा, 9 रुपये से लेके हार्डली 13, 14, 15 तक। लेकिन दोस्तों मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि एक अंडे से हमको मिनिमम 50 रुपये और मैक्सिमम 80 या 100 रुपये तक का प्रॉफिट कैसे हो सकता है। तो दोस्तों आपको मेरा बात मजाक लग रहा है, लेकिन नहीं, ये सही है। मेरा बात आप समझिए, <clears throat> मैं आपको सिखाना चाहता हूँ।
डक बिजनेस और कैसे कीजिएगा जैसे मैं कर रहा हूँ। तो दोस्तों देखिए, एक अंडा मतलब उत्पादन के लिए, अंडा उत्पादन के लिए जो हम लोग duck farming स्टार्ट किए हैं तो हम लोगों को करीब पाँच से छः महीना लग जाता है अंडा आने पे। तो फिर हम कितना पैसा कमाते हैं छः महीना के बाद एक अंडा में दस रुपया। लेकिन दोस्तों छः महीना नहीं, हमको सात महीना इंतज़ार करना है और एक अंडा से हम कमाएंगे मिनिमम पचास रुपये या फिर आपका MARKETING अच्छा रहे तो अस्सी रुपये। कैसे दोस्तों मैं बताता हूँ। चिंग हैच करना है। हम कोई बॉयलर का अंडा नहीं है मेरे पास और यहाँ कोई ऐसा अंडा नहीं है जो हम उससे बच्चा रेडी नहीं कर पाएंगे। जब हम फार्मिंग कर सकते हैं, इतना मेहनत करके डक को बड़ा कर सकते हैं, तो थोड़ा सा मेहनत और करके एक छोटा सा भी हो सके तो हैचरी लगा सकते हैं। ये बहुत नाम सुनने में बहुत ये लगता है कि हैचिंग मशीन कैसे लगाएंगे, ये तो काफ़ी कॉस्टली होगा, महंगा होगा, लेकिन ऐसा कोई बात नहीं है दोस्तों। एक हज़ार पाँच सौ पचास सौ में भी आजकल आदमी रेडी कर लेते हैं। मिनिमम मान के चलिए आप पाँच से सात आठ दस हज़ार में बहुत ही बढ़िया हैचिंग मशीन खुद से बना सकते हैं, नहीं तो ख़रीद सकते हैं। और बनाना कैसे है, अब आप बोलिएगा बनाना कैसे है, तो मेरे वीडियो में है, मेरा वीडियो नहीं समझ में आता है तो यूट्यूब में और महान महान दिग्गज लोगन हैं जो inqbiter बनाते हैं, आप उनका वीडियो देखिए और सीखिए inqbiter बनाना। क्योंकि duck farming में अगर आ रहे हैं तो आप जो अंडा प्रोडक्शन कर रहे हैं वो अंडा फर्टाइल अंडा होता है। फर्टाइल अंडा मतलब अंडा से आप बच्चा रेडी कर सकते हैं। आप कोई बॉयलर का फार्मिंग नहीं कर रहे हैं कि बॉयलर का अंडा का उत्पादन नहीं कर रहे हैं कि उससे आपका बच्चा रेडी नहीं होगा। फार्मिंग करते हैं तो बॉयलर में क्या होता है कि आपको फीड भी कंपनी से ही ख़रीदना है और जो आपका माल रेडी हो गया तो उसका रेट भी कंपनी ही तय करती है। फ़ायदा या नुकसान आपके मार्केट पे ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन duck farming में ऐसा नहीं है, आप इसका फीड भी खुद से रेडी कर सकते हैं और अपने हिसाब से उसको आप मैक्सिमम बेनिफिट में बेच सकते हैं। आपको साथ में ये काम भी करना होगा अगर आपको डक बिजनेस करना है तो, या फिर duck farming कीजिएगा तो फिर वही मरिएगा। तो आपको साथ में डक बिजनेस करना कैसे करना है, एक छोटा से हैचरी लगाना है। जैसे मैंने बनाया थर्मोकॉल का, एकदम सिंपल से आसान से। और इसमें बेनिफिट ये है ना दोस्तों कि इससे चूजे अब बड़ी आसानी से निकल जाते हैं। और इसके बाद मार्केट में भी चूजे का बहुत डिमांड है, बहुत बता रहे हैं ना। आ, मेरे पास चूजे का तो इतना कॉल आता है कि आप विश्वास नहीं कीजिएगा, लेकिन मैं तो मेरे पास जितना होता है उसी को हाँ बोलते हैं, जो सामने लोकल्स के होते हैं वही को दे पाता हूँ। लेकिन अभी ऑल ओवर इंडिया में duck farming बहुत तेज़ी से ग्रो कर रहा है और क्यों ना करे, अच्छा चीज़ है। इनका जो अंडा भी है खाने के लिए अच्छा और इसका मीट भी है खा सेहत के लिए अच्छा। तो दोस्तों हम क्या करेंगे, एक सपोज that हम बता रहे हैं आपको, आप सप्ताह में एक हज़ार अंडा का प्रोडक्शन जैसे कर रहे हैं, तो अगर आप बेचिएगा इसको तो एवरेज आपको दस रुपये से ऊपर का रेट नहीं मिलेगा, मतलब आप दस हज़ार में बेचें। वही दोस्तों अगर एक हज़ार अंडा को आप हैचिंग के लिए लगाइएगा तो आप उससे कितना कमाइएगा, मतलब अगर पचास के रेट में बेचें तो पचास हज़ार, और अगर आपका रिज़ल्ट हंड्रेड परसेंट तो आएगा नहीं, कितना परसेंट का आएगा कम। ऐसे ठंडी में बहुत अच्छा सेवेंटी एट्टी परसेंट रिज़ल्ट होता है, अगर आपका गर्मी का दिन है तो कितना जाएगा, फिफ्टी परसेंट रिज़ल्ट तो आएगा ना, तो फिर भी पच्चीस हज़ार, तो दस हज़ार और पच्चीस हज़ार में अंतर है। इसके बाद दोस्तों मतलब आपका जो फार्म है, आप अपने भी फार्म को में आ, कुछ बच्चे एक बार हैचरी से ले आए, बार बार क्यों लाइएगा, अपने पास सुविधा होगा तब ना आप रेडी कीजिएगा। तो आपको सीखना है। तो आप बोलिएगा कि सागर जी इतना कैसे करेंगे, आ, इतना हैचिंग मशीन वगैरह, टेम्परेचर कंट्रोलर, ये सब नहीं समझ में आता है। तो यही सवाल मेरा, यही सोच मेरा भी था शुरू में कि इतना कुछ समझ में नहीं आता, लेकिन आ, मुझे समझ में आया ना, मैंने किया ना, आप भी कर सकते हैं, एकदम आसान से कर सकते हैं। एक निर्मल भाई हैं बिहार से, मैं उसका वीडियो देखता हूँ, गजब का, लेकिन क्या बोलेंगे यार, आ, अरे ये डिबिया जो होता है ना, डिबिया आप लोग नहीं समझते हैं तो मतलब लालटेन का एक छोटा सा रूप है डिबिया, मतलब जिससे केरोसिन तेल से चलता है उनका मशीन, मतलब और गैस से भी चलाते हैं inqbiter, मतलब हैचिंग मशीन। गजब गजब दिमाग है उनके पास, एक छोटा सा ही डक फार्म है उनके पास, बच्चे भी रेडी करते हैं। मैं उसका वीडियो हमेशा देखता हूँ और लाइक भी करता हूँ। और दोस्तों हम लोग एक दूसरे को सपोर्ट करके ही इस बिज़नेस को आगे बढ़ सकते हैं। और एक एक दूसरे का एक दूसरे का हेल्प नहीं करेंगे तो फिर बिज़नेस को नहीं किया जा सकता, क्योंकि हमारे इंडिया में ये उस तौर पे नहीं किया जा सक जाता है जैसे बांग्लादेश में देख रहे हैं इसका हो रहा फार्मिंग। हमारे देश में अभी ये शुरुआती तौर है और हम लोग को एक दूसरे को मिल के हेल्प करना है। इसके बाद हम बात कर रहे थे हैचिंग मशीन का, तो आराम से इजी से बना सकते हैं। आज आजकल यूट्यूब में बहुत सारे वीडियो हैं, मेरे भी वीडियो हैं, आप लोगों का रिक्वायरमेंट रहेगा तो मैं और वीडियो बनाऊंगा बनाने के लिए। बाकी अगर आपके पास थोड़ा सा इकोनॉमी अच्छा है, आपके पास कैपिटल अच्छा है, तो आजकल मार्केट में भी मिलते हैं। दस हज़ार से स्टार्टिंग से लेके आपका जितना कैपेसिटी है, बीस हज़ार, तीस हज़ार, एक हज़ार अंडा का आपका लगभग तीस हज़ार से लेके अस्सी हज़ार तक में मतलब एक होता है मैनुअली, सेमी ऑटोमेटिक, ऑटोमेटिक, आप जैसा लेना चाहें वैसा ले सकते हैं। लेकिन आपको अगर duck farming में आना चाहते हैं तो इस चीज़ से आपको परिचित होना पड़ेगा, सीखना पड़ेगा क्या है टेम्परेचर, क्या है ह्यूमिडिटी, क्या क्या है हैचिंग, क्या है कैसे बच्चे को रेडी किया जाता है, सब आपको सीखना पड़ेगा। क्योंकि सपोज that आप बिज़नेस कीजिएगा और आपको प्रॉफिट ही नहीं सही समझ में आएगा तो आप क्यों कीजिएगा। और आपको मैक्सिमम प्रॉफिट चाहिए ना, क्योंकि आपका प्रोडक्शन है एग और आपका प्रॉफिट है पंद्रह से दस, पंद्रह से दस, दस के पंद्रह के रुपए, तो पंद्रह से दस रुपए का अंडा बेच के कोई आप एक स्टैंडर्ड लाइफ नहीं जी सकते हैं। तो अपने लाइफ को भी तो स्टैंडर्ड करना है कि ज़िंदगी भर फार्मिंग ही करना है, आपको बिजनेस करना है, अब फार्मिंग नहीं करना है, बिजनेस में आ जाइए। तो बिजनेस कैसे करना है, अभी जैसे मैं करता हूँ अपने लोकल में, आपको तो मेरे से एक कदम आगे बढ़ के सोचना है कि आप ऑल ओवर इंडिया सप्लाई कीजिएगा, कहीं भी सप्लाई कीजिए। और आप अपने कैपेसिटी के हिसाब से, ऐसा नहीं मैं बोलता हूँ कि आप बीस हज़ार तीस हज़ार बत्तख से स्टार्ट कर लीजिए, आप आप कम से ही स्टार्ट कीजिए, सीखिए, इस काम को सीखना पड़ता है। मतलब हड़बड़ा के नहीं कर लेना है कि जैसे सागर भैया ने बता दिया कि कैलकुलेशन करके कि फलना फलना इतना इतना प्रॉफिट है, तो ऐसा नहीं है, आपको सीखना पड़ेगा, देखना पड़ेगा कि सच में प्रॉफिट है या नहीं है। है प्रॉफिट उसको जो इस काम को ठीक से कर पा रहे हैं, और उनको प्रॉफिट नहीं है जो नहीं कर पा रहे हैं। तो दोस्तों देखिए, सिक, हर सिक्के के दो पहलू होते हैं कि जिसमें जितना प्रॉफिट है उसमें उतना नुकसान है, लेकिन नुकसान को नहीं करना, हमको प्रॉफिट को करना है। तो मेरा कहने का मतलब था इस वीडियो में कि अंडा को हम कैसे मैक्सिमम रेट ले जा सकते हैं, तो इसका यही आइडिया है, इस पे मैं भी काम कर रहा हूँ और आप लोग मेरे चैनल पे जुड़े रहेंगे तो मैं आपको हमेशा अपडेट दूंगा कि मैं क्या कर रहा हूँ और कैसे अपने फार्म का, फार्म को आगे बढ़ा रहा हूँ और अपने duck farming को कैसे तेज़ी ला रहा हूँ। तो दोस्तों duck farming का ये जानकारी आपको कैसा लगा? अगर ये जानकारी अच्छी लगी तो इसको वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे इस वीडियो को शेयर कीजिए और अगर इस चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, धन्यवाद इस वीडियो को पूरा देखने के लिए।